मेरी मा टेलिविजन देख रही थी उन्होंने मुझे वाटसएप एक मैसेज भीजा कि मनोज कूल रहना बोलने में मैं कोशिश करूँगा मैं कूल रहूँ किरपया किरपया बोलने दे किरपया ट्रेजरी वेंचे से पर आगे आगे बोलने दे किरपया बोलने दे मानिये मनोज हाजी मानिये मनोज हाजी आप चेयर की तरफ देखकर एड्रेस करें आपकी बात ही रिकॉर्ड पर सर उधर भी देखने का मन कर जाता है सर आर्टिकल 370 वो तो इस जनम में नहीं होगा आर्टिकल 370 को लेकर के जो चीजे हुई है सर मैं उसके पक्ष में कता ही नहीं ख़रा हो सकता सर सर मैं अपना इतिहास जानता हूं सर मैं 370 के बनने की गाथा जानता हूं सर मैं कश्मीर का हिंदुस्तान में विले का इतिहास जानता हूँ सर मैं बौनी समझ का नहीं हूँ सर और चुकी बौनी समझ का नहीं हूँ मैं लगातार इस सदन में कह रहा था कि हमें क्या चाहिए कश्मीर की जग़ जमीन या कश्मीरी अवाम सर आज मैं दुक के साथ कह रहा हूँ मेजारिटी है मेजा, बार बार आगाह کرता हूँ मेजारिटी आती है नसर तो बड़े अच्छ च्छे और बुरे बुरे दोनों खयाल आते हैं सर अच्छे वाले को पकड़िये बुरे वालों को छोड़ दीजिए जो मैं एक सर 1966 में इंदिरा जी को लिखा हुआ जैपरकास नारेंग जी की चिठी पर रहा हूँ और इसको मान लिजिए आज की तीथ में मेरी चिठी आधरनिय ग्रिह मंत्री जी और अधरनिय प्रदान मंत्री जी कहना हूँ मैं जैपरी की चिठी पर रहा हूँ अगले परेग्राप में जा रहा हूँ सर मैं अगले परेग्राप में जा रहा हूँ बड़ी लंबी चिठी है अगले परेग्राप में जा रहा हूँ साने में आना चाहिए कि पुलिटिकल कम्मिनिकेशन का कतल हुआ उसकी वज़ा से तीस साल पूरा नहीं घाटी में जव यह वापस आई हैं सब इतने पर ही बात नहीं रुकेगी एक नहरू जी को भी लिखाता उनीस सो चपन में जा प्रकास नाराइन में यह जी जाट अपूर नहीं जाट पूराइन में आफ चाहिए बात चाहिए इर्रेस्पेक्टिव ओफ वोट नैशनल फ्रेंटियर्स गिवाइड देम वोल्ड पीस इस पॉसिबल अपन नो अधर है पॉसिस सौर आई बिलीव जेपी के चाहने वाले और फॉलो करने वाले कुछ लोग उदर भी है कि हम उस दिश्चिकौन से और नहीं सूच सकते हैं हमारा पूरा दिश्चिकौन है कि इस नेरेटिव को चलाओ आज ये चलाया जा रहा है कि जो हम बिरोध में हैं हम आपके सामधधानी मानताओ की कमी के बिरोध में हैं हम Constitutional History के Brutal Murder के खिलाफ हैं सार हिंदुस्तान की मुहबत का अगर कोई पैमाना होना तो Dispensary में मसीन लगा दीजिए और तोल लीजिए किसमें कितना है हंदुस्तान के लिए मुहबत का सार हो सकता है आप से कम ना हो तो मैं इतना ही आगरह करूंगा मैं कौशन कर रहा हूं सार कल मैं सदन में हूँ न हूँ मानने हूँ सभापती मौद है आज हमने मौफी के साथ कहता हूँ कश्मीर के पलेस्टीन बनने का रास्ता खोल दिया है मुझे दुख के साथ कहना पर रहा है पांस साल बाद आप मुझे मानोगे आप नेरेटिव चला रहे हो चलाओ लेकिन कोई भी नेरेटिव इस मुल्क में अमरित पी के नहीं आया हमने पुराने नेरेटिव ख़को होते देखे हैं मैं सिर्ब हाथ जोड़के विंती करता हूँ अहंकार क्यागिए कश्मीरियों को गले लगाईए तब कश्मीर अपने आप गले लग जाएगा आपने अलग कर दिया वो मुझे दुख है आज सर मैं कभी टोका टाकी नहीं करता हूँ सर मानियुप सभापती मोदा आपका प्रोटेक्शन चाहिए वैसे भी बहुत बड़ी मेजारिटी है और यहाँ जिस प्रकार से लोग इधर से उधर जा रहे हैं तो बड़ा डर भी लगता रहा है पटवले साहब इस जनम में संभव नहीं है साथ असर मैं आगे क्या कहूँ बस इतना दोस्तों आप इधर बोड़े आप अप अपनी बात सार मैं कंक्लूडिक आप चेर को देखर सम्बोधित करें आप ही के बात रिकॉर्ड पे जाए अगर आपको कह रहा हूँ कि अगर दिन इतिहासिक है तो इतिहासिक दिस्टी भी होनी चाहिए ना सुनने की संबेदना भी होनी चाहिए क्योंकि आज इतिहास दर्श कर रहा है सर आज हो सकता है हम में से कुछ को फिक्टिशियसली विलन बना के पेश किया जाए लेकिन मैं इस बात को आपके सामने दावे के साथ कहता हूँ पात साल बात जेपी की ये चिप्टित पढ़ ही जाएगी और कहा जाएगा कि सदन में कुछ लोग थे जिन्होंने अपनी सरकार को आगा किया जाएगा